अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को भी ध्यान से समझेंगे। ये क्वेश्चन जो है खुशी ने भेजा है, यूपी से है, जेई की तैयारी कर रही है। क्वेश्चन बोल रहा है in the figure shown block B moves down with a velocity 10 metre per second. ये जो ब्लॉक बी है 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है। The velocity of A in position, in the position shown is, हमें ए की वेलोसिटी निकालनी है। देखो होगा क्या, जब ये ब्लॉक नीचे जाएगा, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, यहाँ पर ये रस्सी जो फिक्स है तो ये वाली पुली नीचे आएगी, ये पुली नीचे आएगी, ये फिक्स है, तो ये ब्लॉक जो है आपका इस डायरेक्शन में मूव करेगा, तो यहाँ पर मिलेगी आपको वेलोसिटी ऑफ ए। ठीक है, हमें जो है वेलोसिटी ऑफ ए ही निकालना है। हम इस सवाल को टेंशन ट्रिक से करेंगे, टेंशन ट्रिक से आसानी रहेगी इस सवाल को करने में। तो देखो पहले हम टेंशन ड्रॉ कर लेते हैं, ध्यान से देखेंगे, यहाँ टेंशन क्या बनेगी जी, टी, ये बना दी। इधर टेंशन कितनी बनेगी, टी, ये बना दी। यहाँ पर अगर देखें तो ये टी हो गया इस पॉइंट पर, यानी कि टेंशन कितनी है, टी, तो इसकी आधी बनेगी यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगी टेंशन टी बाई टू, यहाँ हो जाएगी टेंशन टी बाई टू। ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद इस पॉइंट पर टेंशन टी बाई टू, इस पॉइंट पर अगर हम देखें तो वो भी टेंशन टी बाई टू, ऐसे यहाँ देखें तो ये टेंशन टी बाई टू। उम्मीद करता हूं टेंशन ड्रॉ आपने कर ली है। अब हमें क्या, क्या करना है, टेंशन ट्रिक लगानी है या वर्चुअल वर्क मेथड लगाना है। Virtual, virtual work method. Virtual work method क्या होता है जी? वर्चुअल वर्क मेथड या टेंशन ट्रिक आप बोल सकते हो इसको। तो आपका summation of tension into velocity वो क्या होता है, जीरो होता है। वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, डॉट प्रोडक्ट लगाएंगे तो बेसिकली वर्क डन जीरो होता है, यही हमें देखना है। तो देखो अगर हम इस पॉइंट की बात करें, ये वाला जो पॉइंट है, इस पॉइंट की बात करें तो ये पॉइंट जो है नीचे की तरफ जा रहा है 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, टेंशन ऊपर है, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, माइनस टी इंटू टेन, कोई दिक्कत नहीं है। इस पॉइंट की बात करें, ये पॉइंट देखो इसके ऊपर टेंशन लग रही है नीचे, ऊपर लग रही है यहाँ। अच्छा यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो पुली के अंदर जितनी भी टेंशन लगती है उसको हम कंसीडर नहीं करेंगे, ये हटा दीजिए, इसको भी छोड़ दो।
अब ये हटाई क्यों है? अगर आपको ये समझना है कि इनके ऊपर जो भी वर्क डन अगर हमें निकालना टेंशन इनटू वेलोसिटी करना है, उसकी ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? अगर आप उसको चीज़ को जानना चाहते हैं तो आप चैनल पर जाना और एक वीडियो सर्च करना वर्चुअल वर्क मेथड वाली। वर्चुअल वर्क मेथड वाली वीडियो जब आप सर्च करोगे तो आपको मैंने ये बताया होगा वहाँ पर कि टेंशन ट्रिक या वर्चुअल वर्क मेथड कैसे लगाते हैं। आप जो है उसमें देखेंगे कि जो पुली होती है, मैं वहाँ पर वर्क डन कैसे ज़ीरो करता हूँ और जब ज़ीरो आता है तो उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है पुली के केस में, ये आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको कंसीडर नहीं करूँगा। तो भाई ये जो टी है, ये तो इस पुली पर लग रहा है तो इसको कंसीडर नहीं करेंगे, ना ही इसको कंसीडर कर रहे, ना इसको ना इसको, किसी को नहीं, खत्म। ऐसे इस केस में भी यहाँ टेंशन लग रही है, इसको भी कंसीडर नहीं कर रहे, इसको भी नहीं कर रहे, इसको भी नहीं कर रहे। तो आपके सारे ये खत्म हो गए। बचा कौन सा? एक तो ये वाली टेंशन हो गई, ऊपर लग रही है टेन नीचे लग रहा है, माइनस टी इंटू टेन। अब अगर इसकी बात करें तो इसमें जो है टी बाई टू लग रहा है, एक तो ये टी बाई टू, तो ये वेलोसिटी, ये एंगल है थर्टी सेवन, तो ध्यान से देखो ये टी बाई टू है आपका, ये वेलोसिटी है वी ए और ये एंगल है थर्टी सेवन। तो आप क्या करोगे, इस वी ए को यहाँ ब्रेक कर लो इस डायरेक्शन में, तो कितना आ जाएगा V A cos thirty seven degree, है ना। तो अब आप इसको लिखोगे दोनों सेम डायरेक्शन में तो प्लस ले लेंगे, T into V A cos thirty seven degree, और टी कितना है, टी बाई टू है बेसिकली जीरो, है ना। T by two into V A cos thirty seven degree, इसको जीरो रख दिया, इसको आप सॉल्व कर लोगे, T by two V A cos thirty seven कितना होता है जी, ध्यान से देखें तो ये फिफ्टी थ्री होता है, ये थर्टी सेवन हो गया, तो ये पांच हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, तो चार बटे पांच। ये टू कहां से आ गया भाई, इसको हटाओ, तो V A cos thirty seven कितना हो गया, चार बटे पांच, that is equal to ten. ये टेन उधर गया और ये टी, ठीक है, तो ये टी से आपका टी उड़ जाएगा, तो हमें वेलोसिटी ऑफ ए निकालना है, तो दो दूनी चार, दो दूनी चार और V A cos thirty seven, चार बटे पांच, अच्छा टी बाई टू टेन, दो दूनी चार, तो यहां से अच्छा V A is equal to यहां आ गया V A into two, that is equal to पांच दूनी दस, पांच दाम पचास, तो वी ए कितना आ गया पचास बटे दो, यानी कि twenty five metre per second. तो ये वेलोसिटी आ गई, यानी कि आपको बी ऑप्शन मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन के अंदर आपको ये समझ में आया कि हमने किया क्या है। अगर आप इस चीज को जानना चाहते हैं कि जो पुली है, ये जो पुली है इनके अंदर जो है मुझे कुछ नहीं करना, उसके लिए आपको वर्चुअल वर्क मेथड वाली वीडियो जो है चैनल पर जानी है, सर्च करनी है और वहां पर उस वीडियो को पूरा देखना, अच्छे से ध्यान से समझ करके देखना, तब आपको ये समझ में आएगा अच्छा यहां तो हमें कुछ करना ही नहीं है।
यहाँ भी कुछ नहीं करना। जब यहाँ कुछ करना ही नहीं है तो सिर्फ़ और सिर्फ़ एक तो ये वाला पॉइंट पकड़ लो, इसकी वेलोसिटी, और एक ये वाला पॉइंट पकड़ लो, तो काम बन रहा है हमारा। तो तो आपको वहाँ पर यह समझ में आएगा कि इसको किस तरह से करना है। उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन के अंदर आपका डाउट जो है बिल्कुल क्लियर हुआ। अगर आपका डाउट क्लियर हुआ तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हमारा मकसद है टीच फ्री फॉर इंडिया, यानी कि आप इंडिया के किसी भी कोचिंग सेंटर में पढ़ते हो, चाहे फिजिक्स वाला में, एलन में, आकाश में, फिटजी में, कहीं पर भी, और आपका फिजिक्स के अंदर अगर कोई डाउट है, चाहे वो थ्योरी हो या क्वेश्चन हो, तो आपको करना क्या है, आपको वो डाउट जो है इस नंबर पर शेयर करना है। हम आपके डाउट का बेस्ट वीडियो सॉल्यूशन आपको बना करके देंगे। तो चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट डाउट में।